कैसे हैं आप सब? ये video science class ten chapter seven का पार्ट फोर है। इसके पहले भी मैंने तीन पार्ट्स बनाए हैं तो आप उन्हें पहले देख लें। और इसके पहले हम लोगों ने रिफ्लेक्स एक्शन और रिफ्लेक्स आर्क तक पढ़ा था। और हम लोगों ने क्या जाना था कि कुछ एक्शन ऐसे होते हैं जो कि स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा ही, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ, कुछ ऐसे एक्शन होते हैं जो कि स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा ही ये रिले किए जाते हैं या फिर स्पाइनल कॉर्ड के स्तर पर ही ये किए जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप कोई चीज़, गर्म चीज़ टच करते हैं तो यह इंफॉर्मेशन स्पाइनल कॉर्ड तक जाता है और वापस वह यहाँ मोटर न्यूरॉन तक जाता है और उसके बाद आपके मसल में जाकर यह मसल एक्शन कराता है जिससे आपको हानि ना हो। तो क्या अब यह प्रश्न उठता है, is reflex action the only function of the spinal cord? क्या रिफ्लेक्स एक्शन सिर्फ स्पाइनल कॉर्ड का ही फंक्शन है या फिर इसके बाद भी कुछ प्रक्रियाएँ होती हैं? Obviously not. Since we know that we are thinking being, spinal cord is made up of uh, nerves which supply information to think about. तो मैंने जैसे बताया था आपको, या फिर इस जो ये पैराग्राफ हम लोग पढ़ रहे हैं इसमें भी यही हम लोग जानेंगे कि कोई भी इंफॉर्मेशन जो हम लोग रिसीव करते हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ से कुछ भी इंफॉर्मेशन जो हम लोग रिसीव कर रहे हैं तो पहले कहाँ जा रहा है, स्पाइनल कॉर्ड, और इसके थ्रू कहाँ जाता है, ये ब्रेन में जाता है। ठीक है, तो इसी सारी चीज़ों को हम लोग इस पैराग्राफ में पढ़ने वाले हैं कि किस प्रकार से कोई भी इंफॉर्मेशन पहले तो रिसीव होगा, उसके बाद कहाँ जाएगा वो, उसके बाद न्यूरॉन के होते हुए वह स्पाइनल कॉर्ड में जाएगा और इसके बाद कहाँ पे जाएगा, ब्रेन में, और यहीं पे वह प्रोसेस होता है या फिर यहाँ पे एनालाइज किया जाता है कि ये क्या हो रहा है। तो thinking involves more complex mechanism and neural connections. तो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि यदि आप कोई भी चीज़ सोचते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है और इसमें बहुत सारे न्यूरल कनेक्शंस की आवश्यकता होती है। These are connected in the brain, और ये सारे कहाँ मिल रहे हैं, ब्रेन में मिल रहे हैं। Which is the main coordinating centre of the body. तो हम लोग के बॉडी का जो मेन सेंटर है जो कि कोऑर्डिनेशन का काम कर रहा है वह क्या है, ब्रेन, और उसी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। और यह टॉपिक है हमारा human brain. The brain and spinal cord constitute the central nervous system. तो ये सारे प्रश्न एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे, तो आप यहाँ से एक प्रश्न लिख सकते हैं, the central nervous system consist of, तो इसका आंसर हो गया ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। तो सबसे पहले मैं आपको अब नर्वस सिस्टम थोड़ा सा बता दे रहा हूँ जो इस बुक में वर्णन किया गया है। तो नर्वस सिस्टम को हम लोग दो भागों में बांट सकते हैं, एक हो गया आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा हो गया peripheral nervous system. Nervous system को अभी हम लोग कितने भागों में बांट रहे हैं इस बुक के अकॉर्डिंग, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। आपके हेल्प बुक में या अदर बुक में बहुत अलग अलग प्रकार से क्लासिफिकेशन किए जाते हैं। तो अब देखिए ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम में क्या है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आ गया ब्रेन और साथ में क्या आ गया आपका स्पाइनल कॉर्ड।
सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आ गया ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, ये दोनों मिलकर बन जाते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम। और पेरीफेरल नर्वस सिस्टम क्या हो गया, इसके अलावा जो पूरे बॉडी में आपका न्यूरॉन बिछा हुआ है वह है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। तो दो भागों में हम लोग देख सकते हैं, दोनों के बारे में यहाँ वर्णन किया गया है। पहला हो गया आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा हो गया पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। इस प्रकार से आप देख सकते हैं जो नर्वस सिस्टम है, पहला हो गया सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा हो गया peripheral nervous system. Central nervous system में ब्रेन है और क्या है आपका, और स्पाइनल कॉर्ड है, और ये है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। तो ये क्या कर रहा है, पूरे बॉडी से इंफॉर्मेशन को या तो रिसीव कर रहा है या फिर क्या दे रहा है, उसका रिस्पॉन्ड कर रहा है। तो ये देखिए आपका पूरे बॉडी से इंफॉर्मेशन ये रिसीव करेगा या फिर क्या करेगा, रिस्पॉन्ड करेगा। तो ये कैसे हुआ, तो सबसे पहले आपने कोई भी इंफॉर्मेशन को पेरीफेरल नर्वस सिस्टम के द्वारा रिसीव किया, उसके बाद यह या तो स्पाइनल कॉर्ड होते हुए ब्रेन तक जाता है या फिर डायरेक्ट ब्रेन पर आ, में भी जा सकता है। तो मैं आगे बताऊंगा आपको किस प्रकार से ये हो रहा है। तो अब चलिए थोड़ा रिफ्लेक्स एक्शन के बारे में फिर से देख लें। तो रिफ्लेक्स एक्शन हम लोगों ने क्या देखा था, ये रिफ्लेक्स एक्शन स्पाइनल कॉर्ड के स्तर पे होता है, लेकिन जब ये रिफ्लेक्स एक्शन हो जाता है तो ये इन्फॉर्मेशन ब्रेन तक भी आपका जाता है और फिर ब्रेन उसके बाद एनालाइज करता है। पहले रिफ्लेक्स एक्शन हो जाता है, उसके बाद ब्रेन क्या करता है, उसके बारे में सोचता है, क्योंकि मैंने बताया था आपको कि सोचना एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रक्रिया है। तो इस प्रकार से आपने देखा the brain and spinal cord constitute the central nervous system, they receive information from all part of the body and integrate it. तो इस प्रकार से पूरे बॉडी से जो इन्फॉर्मेशन है वो किसके द्वारा आ रहा है, स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा आ रहा है। कहाँ तक पहुँच रहा है, ब्रेन में, और ब्रेन क्या कर रहा है, उसको एनालाइज कर रहा है कि क्या हो रहा है। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। We also think about our action, writing लिखना, टॉकिंग बोलना, moving a chair, clapping at the end of a program are examples of voluntary actions which are based on deciding what to do next. तो ऐसे बहुत सारे एक्शन है जो कि हम लोग जानबूझ के करें, जैसे कि लिखना हो गया, बोलना हो गया, आ, किसी चेयर को मूव करना हो गया, ताली बजाना हो गया, या बहुत सारे एक्शन है जो कि हम लोग डिसाइड करते हैं कि हमें करना है या नहीं करना, या फिर हम लोग कहें तो सोच समझ के करते हैं। इन्हें हम लोग कहते हैं वॉल्यूंट्री एक्शन। इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, वॉल्यूंट्री एक्शन। जो हम लोग सोच समझ के कार्य कर रहे हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, voluntary action. So the brain also has to send message to muscles. This is, uh, this is the second way in which the nervous system communicate with the muscle. तो ये हम मैंने पहले ही आपको बताया था कि सबसे पहले आप इंफॉर्मेशन को रिसीव करेंगे, वो इंफॉर्मेशन मान लीजिए स्पाइनल कॉर्ड तक जाता है, इसके बाद ब्रेन, ब्रेन उसको एनालाइज करेगा और वापस उसके बाद जो वह डिसीजन लेता है उसे कहाँ भेजेगा, मसल सेल तक भेजेगा, और फिर क्या होता है, मसल एक्शन होता है।
The communication between the central nervous system and the other part of the body is facilitated by peripheral nervous system, जो मैंने आपको बताया। तो जो नर्वस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वह जो इंफॉर्मेशन है वो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक भेजना चाहता है या फिर दूसरे पार्ट से कम्युनिकेट करना चाहता है, तो वह किसके द्वारा करेगा? तो वह होता है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। तो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, पहला है सेंट्रल नर्वस सिस्टम और उसके बाद क्या आ गया, peripheral nervous system. The peripheral nervous system consisting of cranial nerves arising from the brain and spinal nerve arising from the spinal cord. तो ये मैंने आपको अभी बताया था कि कुछ इन्फॉर्मेशन तो डायरेक्ट ब्रेन तक जाता है और कुछ इन्फॉर्मेशन स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए जाता है। क्यों? क्योंकि ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम दो प्रकार से बने हुए हैं, एक तो होते हैं क्रैनियल नर्व्स और दूसरे होते हैं स्पाइनल नर्व्स। तो ये स्पाइनल नर्व्स और क्रैनियल नर्व के बारे में आपको डिटेल आगे जानना है, आगे के जो क्लासेस हैं उसमें जानना है। यदि आपके पास हेल्प बुक है तो आप इसकी कुछ जानकारी वहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ से आपका एक प्रश्न होता है, the peripheral nervous system consist of question mark. मैं शॉर्ट क्वेश्चन आपको लिखाता हूँ, या इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं, the peripheral nervous system is formed of या फिर is consist of how many parts. तो ये हो गया दो पार्ट्स, पहला हो गया क्रैनियल नर्व्स और दूसरा क्या हो गया आपका स्पाइनल नर्व्स। क्रेनियल नर्व्स कहाँ से एराइज करते हैं? तो ये डायरेक्ट ब्रेन से एराइज करते हैं। क्रेनियल नर्व्स कहाँ से एराइज करते हैं? डायरेक्ट ब्रेन से जो नर्व्स जुड़े होते हैं उन्हें हम लोग क्या बोलेंगे, क्रेनियल नर्व्स। तो इसके बारे में आप जानकारी आगे क्लासेस में ले सकते हैं। और दूसरे हो गए स्पाइनल नर्व्स, जो कि कहाँ से जुड़े होते हैं? स्पाइनल कॉर्ड से जुड़े होते हैं। तो ये पेरीफेरल, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है, दो प्रकार के नर्व्स हुए। पहला जो डायरेक्ट ब्रेन से जुड़ा है उसको हम लोग क्रेनियल नर्व्स कहेंगे और दूसरा स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्पाइनल नर्व्स। एकदम क्लियर है आपका। चलिए आगे देखते हैं। The brain thus allows us to think and take actions based on that thinking. तो जो ब्रेन डिसीजन लेता है या फिर जो एनालाइज करता है उसी के आधार पे वहाँ पे एक्शन होता है। As you will expect this is accomplished through a complex design, और ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन के थ्रू होता है, with different parts of the brain responsible for integrating different input and output. तो जब हम लोग ब्रेन का, ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे पूरा डिटेल, तो उसमें देखेंगे कि ब्रेन में डिफरेंट पार्ट्स होते हैं जो कि अलग-अलग फंक्शन को अचीव कराते हैं, या फिर ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स से अलग-अलग जो प्रक्रियाएँ होती हैं बॉडी की वो रेगुलेट होती हैं। The brain has three such major parts और region, namely forebrain, midbrain and hindbrain. तो ब्रेन का ये तीन पार्ट है। बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको ब्रेन पढ़ना नहीं होता है, यहाँ बड़ा ही सिंपल पढ़ाया गया है एनसीईआरटी में। तो हम लोग एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो इसी के बातों को देखेंगे। तो ब्रेन को बेसिकली कितने भागों में बांटा गया है? तीन भाग, forebrain, midbrain and hindbrain. पहला क्या है? Fore, mid and hind. Forebrain, midbrain and hindbrain. चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
The forebrain is the main thinking part of the brain. तो यहाँ से एक क्वेश्चन उठ सकता है या फिर दो क्वेश्चन उठ सकता है। The brain is divided into how many parts? तो 3 parts, forebrain, midbrain and hindbrain. और यहाँ से एक प्रश्न हो सकता है, which is the thinking part of brain, और ये क्या है? फोर ब्रेन। ब्रेन का थिंकिंग पार्ट कौन सा है, इसका नाम क्या है? Fore brain. Fore brain को क्या कहते हैं? ब्रेन का थिंकिंग पार्ट कहते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। It has regions which receive sensory impulses from various receptors. Separate areas of the forebrain are specialized for hearing, smell, sight and so on. There are separate areas of association where the sensory information is interpreted by putting it together with the information from the other receptors as well as with information that is already stored in the brain. तो हम लोगों ने क्या कहा, फोर ब्रेन कैसा हिस्सा है? वैसा हिस्सा है जहाँ पे आप सोचते हैं, समझते हैं, एनालाइज करते हैं। तो किस प्रकार से ये सारा आप कार्य करते हैं, यही यहाँ पे लिखा गया है। सबसे पहले it has region which receive sensory impulses from various receptor. तो हमारे बॉडी में बहुत सारे रिसेप्टर्स लगे हुए हैं, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था गस्टेटरी रिसेप्टर है, हियरिंग के लिए है, फिर इस, हियरिंग के लिए अलग रिसेप्टर्स हैं। गस्टेटरी रिसेप्टर किस चीज़ के लिए है? यह टेस्ट के लिए है। स्मेल के लिए आपका ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर है। तो ये सारे रिसेप्टर के द्वारा यह सेंसरी इम्पल्सेस को या फिर बोलेंगे नर्व इम्पल्सेस को रिसीव करता है। ये सेंसरी का मतलब क्या हो गया, ये सेंस ऑर्गन से रिलेटेड है। तो ये सारे नर्व इम्पल्सेस को पहले क्या करता है, रिसीव करता है। तो यही लिखा हुआ है, separate areas of the brain are specialised for hearing, smell, sight and so on. तो ये जो सेपरेट एरिया है फोर ब्रेन के, वो क्या करते हैं, इन सारे इम्पल्सेस को रिसीव करते हैं। और ये सारे स्पेशलाइज्ड, जैसे हियरिंग के लिए अलग पार्ट है, स्मेल के लिए अलग पार्ट है, साइट के लिए अलग पार्ट है, ये सारे अलग-अलग पार्ट बने हुए हैं। There are separate areas of association where this sensory information is interpreted. तो सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले हुआ रिसीविंग का काम, कि सबसे पहले क्या करेगा, रिसीव। देखिए मैं बताते जाता हूँ, सबसे पहले क्या हुआ, रिसीव, और उसके बाद क्या करेगा, इंटरप्रेट करेगा। क्या करेगा, इंटरप्रेट करेगा। इंटरप्रेट का मतलब हो गया वह सोचेगा, समझेगा, एनालाइज करेगा कि आखिर ये क्या इंफॉर्मेशन मुझ तक आया है। तो यह इंटरप्रेट कैसे करता है, अब देखते हैं कि कोई भी इंफॉर्मेशन जो ब्रेन के पास जाता है उसे वह इंटरप्रेट कैसे करता है।
तो यहाँ पे यह लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, दिस सेंसरी इंफॉर्मेशन, जो इंफॉर्मेशन उस फोर ब्रेन के पास गया है या उस जगह पे गया है, वह उसे कैसे पहचानता है और कैसे इंटरप्रेट करता है, मतलब उसको कैसे एनालाइज करता है। This sensory information is interpreted by putting it together with the information from other receptor. तो सबसे पहले तो आप एक साथ बहुत सारे रिसेप्टर्स वहाँ इंफॉर्मेशन भेज रहे होते हैं, जैसे कि आप सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, तो ये दो, आ, सुन रहे हैं, देख रहे हैं, मान लीजिए आप टच भी करें तो तीन तीन रिसेप्टर से इंफॉर्मेशन जा रहा है। तो सबसे पहले ये ब्रेन का पार्ट क्या करेगा, इनको एक साथ मैच कराएगा कि आखिर हो क्या रहा है। तो आपने देखा सबसे पहले क्या कराएगा, अदर रिसेप्टर्स के द्वारा, यानी जो दो तीन रिसेप्टर, जितने भी रिसेप्टर्स के द्वारा इंफॉर्मेशन आ रहा है उसको यह मैच कराएगा, या फिर क्या करेंगे उसको यह एनालाइज करेगा कि आखिर क्या हो रहा है। और उसी के साथ क्या कराएगा, as well as with information that is already stored in the brain. और दूसरा काम क्या करेगा, यह ब्रेन में पहले से जो इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है उससे इसको क्या करेगा, मैच कराएगा। तो इस प्रकार से कुल मिला के फिर ये सारे बातों को इंटरप्रेट करेगा कि आखिर हो क्या रहा है। Based on the, based on, uh, all this a decision is made. और इसके बाद ये फोर ब्रेन क्या करेगा, डिसीजन लेगा और फिर एक्शन करेगा। Decision is made about how to respond and the information is passed on to the motor area. इसके बाद डिसीजन लेगा और यह इंफॉर्मेशन क्या होगा, मोटर न्यूरॉन तक भेज दिया जाएगा और उसके बाद यह क्या होगा, आपका मसल एक्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने देखा कि कैसे ये सारा एक्शन अचीव कराया जाता है फोर ब्रेन के द्वारा। आइए इसको एक उदाहरण के द्वारा हम समझते हैं। जैसे कि मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ, आप बताइएगा यह क्या लिखा हुआ है, यह क्या लिखा हुआ है, क्या आप इसका आंसर कर सकते हैं? चलिए तो अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ। सबसे पहले आपने आँख के द्वारा इसे देखा और कान के द्वारा इसे सुना, तो आप, आपके दो जो सेंसरी ऑर्गन है, सेंस ऑर्गन है, उन्होंने इसे रिसीव किया। आँख के द्वारा आपने देखा और मैंने जो बोला कि यह क्या लिखा हुआ है वो कान के द्वारा आपने सुना। तो ये दो इन्फॉर्मेशन कहाँ गया, ब्रेन में गया। तो ब्रेन क्या करेगा, इन दोनों को मैच कराया कि आखिर ये क्या हो रहा है। उसके बाद ब्रेन से यह बात आया, ब्रेन इसके पहले फिर, पहले तो इसने सेंस किया कि ये क्या बोला जा रहा है और क्या इसने देखा। उसके बाद ये ब्रेन पीछे के कुछ इन्फॉर्मेशन को, जैसे कि ब्रेन में जो स्टोर है इन्फॉर्मेशन, उससे इसने मैच कराया, तो इससे पता चला कि ये क लिखा हुआ है। इसके बाद यह ब्रेन क्या करता है, यह ब्रेन मोटर न्यूरॉन के द्वारा आपके ओठ को हिलाएगा और आप बोल देंगे कि ये क्या लिखा हुआ है, क लिखा हुआ है। तो पहले इसने क्या किया, रिसीव किया। रिसीव के बाद रिसीव के बाद इसने क्या किया, दो या दो से अधिक जो सेंस ऑर्गन है या सेंसरी रिसेप्टर है उसकी इंफॉर्मेशन को मैच कराया। उसके बाद नेक्स्ट एक्शन क्या किया, ये जो पीछे का स्टोर्ड इंफॉर्मेशन है उससे इसको मैच कराया और जब इसको पता चल गया कि क्या है ये, तो उसके बाद ये क्या किया, आपके मोटर न्यूरॉन को इंफॉर्मेशन भेजा और मोटर न्यूरॉन से आपका मुंह हिला और आपने बोला क। तो इस प्रकार से ब्रेन एक्शन करता है, कोई भी एक्शन इसी प्रकार से हो सकता है। तो ये सारे एक्शन आप देख सकते हैं जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो वॉलेंट्री एक्शन है। A decision is made about how to respond and the information is passed on to the motor area. तो जैसे मैंने बताया डिसीजन ब्रेन लेगा, उसके बाद इंफॉर्मेशन को कहाँ भेज देगा, मोटर एरिया तक भेज देगा। Which control the movement of voluntary muscle, और वह क्या करेगा, वॉलेंट्री मसल जो जैसे मैं बोलना, हाथ पैर चलाना, जो भी होगी वो वॉलेंट्री मसल का कार्य है और फिर आपका एक्शन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ भी एक एग्जाम्पल दिया है, our leg muscles, जैसे कि हम लोग का लेग मसल, मान लीजिए आपने एक खरगोश को देखा तो ब्रेन क्या करेगा, पहले तो इसे देखेगा, देखने के बाद एनालाइज करेगा, फिर इंफॉर्मेशन मैच कराएगा। उसे लगेगा कि खरगोश से मुझे डर नहीं है तो वह लेग को इन्फॉर्मेशन भेजेगा कि भागना नहीं है। चलिए अब आपने शेर देख लिया तो ब्रेन क्या किया, आंख के थ्रू उसे देखा, कान के थ्रू उसका रोरिंग सुना, उसके बाद क्या हुआ, यह इन्फॉर्मेशन ब्रेन तक गया, ब्रेन एनालाइज किया और पीछे के इन्फॉर्मेशन से मैच कराया और पता चला कि ये बहुत ही खतरनाक जानवर है। तो उसने पैर को आदेश दिया कि वह क्या करे, भाग जाए। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से ब्रेन एक्शन करता है। ये हम लोग फोर ब्रेन का बात कर रहे थे। However certain sensations are distinct for seeing और hearing. For example how do we know that we have eaten enough. तो बहुत सारा चीज़ है जो कि इस आ, हमारे वॉलेंट्री एक्शन के अलावा भी बहुत सारे एक्शंस हो सकते हैं। The sensation of feeling full is because of the centre associated with hunger which is in a separate part of forebrain. तो अब एक और बात यही बोलता है आपका कि आपने बहुत ज़्यादा खा लिया है, ये आपको कैसे पता चलता है? तो इसके लिए आपके फोर ब्रेन में बहुत सारे सेंटर्स लगे हुए हैं जो कि आपको उस बारे में जानकारी देते हैं। जैसे यहाँ पे एक हंगर का सेंटर लगा हुआ है, यदि आपने आपको भूख लगी है तो भी आपको पता चल जाता है और आपने बहुत ज़्यादा खा लिया है तो भी आपको पता चल जाता है।
अब देखिए, यही है आपका ह्यूमन ब्रेन और बस इसी के बारे में आपको जान लेना है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा नाम लिखा हुआ है, ये है फोर ब्रेन, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं हाइपोथैलेमस एक ग्लैंड है जो कि ब्रेन का ही पार्ट है और ग्लैंड की तरह भी कार्य करता है, एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह भी कार्य करता है। उसके बाद आपका पिट्यूटरी ग्लैंड है जो कि मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ आगे। तो आपका देख सकते हैं ये फोर ब्रेन, ये हो गया मिड ब्रेन और ये क्या हो गया हाइंड ब्रेन। फोर ब्रेन में आप देख सकते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या हो गया, सेरेब्रम। इसके बाद हाइपोथैलेमस भी आपका यही हो गया फोर ब्रेन में। इसके बाद हाइंड ब्रेन में आपका हो गया पोन्स, मेडुला और सेरिबेलम, पोन्स, मेडुला और सेरिबेलम। और ये आपका हो गया मिड ब्रेन। तो दो नाम हो गए, एक हो गया सेरिबेलम और दूसरा नाम क्या हो गया सेरेब्रम। तो इसमें कंफ्यूजन हो जाता है, सेरेब्रम और ये हो गया सेरेबेलम। तो ये मान लीजिए ये सिर है और इसमें बाल है, क्या है बाल, तो इसे याद कर सकते हैं सेरेब्रम, सेरेब्रम, ठीक है। और दूसरा हो गया सेरेबेलम, क्या हो गया सेरेबेलम। तो याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जामिनेशन में इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये था आपका ब्रेन, और ब्रेन का डिफरेंट पार्ट्स को हम लोग को पढ़ना हुआ तो वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ब्रेन के पार्ट्स के साथ। धन्यवाद।